अलक तू गर्ज तू बरस तू धूप में चाओं की एहसास तू अने खाली खावा नूज नहीं पन बालकों ने हलर डाना संस्कार पन आपने जापपा पड़े अलक तू गर्ज तू बरस तू धूप में चाओं की एहसास तू नमस्कार मैं राजा भारत की आपमा हूँ मुझसे ही आपके देश का नाम पड़ा भारत मैंने इतिहास की बहुत सारी घटनाएं अपने अंतहकरण में समाई रखी हैं ये आपको अपने गौरफशाली इतिहास और तुम्हारे शूरवीरों के सहसिक कारियों से अवगत कराएंगी आज मैं आपको कहानी सुनाता हूँ एक अनोखे वीर पुत्र की जसका नाम था छत्रपती शिवाजी महाराज जसका नाम था छत्रपती है करज तूं बरस तूं धूप में चाओ की एहसास तू जीत तू जान तू जहान तू हो गई ती हास का ताज तू पन्नों में रहेगा माजिके सब को लेना साथ जोड़के आंधी और तूफान से बिड़े होसले की कष्टी ना रुबे हो गई ती हास का ताज तू हो गई ती हास का ताज तू इस दुनिया में सबसे बड़ा योधा मा होती है सामने पोज है क्योंके इंतिहान की है घड़ी तू तेरा अस्त्र है तू ही तेरा शस्त्र है हर घड़ी अगर तुमने हिम्मत हो की हजार लोग तुमारे पीछे खड़े हो तो तुम सिर्फ एक ही जंग जीत पाओगे अगर हजार लोगोंने हिम्मत जुटा ले कि तुम उनके सामने खड़े हो तो पुरे दुनिया जीत चाओगे अगरे वो pen जगरे वो तुमेजर खड़े अगरे वो अगरे वो अगरे झाल झाल